नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका राइस स्मार्ट के यूट्यूब चैनल में। मैं हिमांशु यादव आपके साथ हाजिर लेकर संविधान का अनुच्छेद नंबर 90 90 90 90। आइएगा देखते हैं क्या कहता है हमारे संसद के जो सभापति है, उपसभापति, इनके बारे में कुछ चर्चाएं हैं। देखते हैं क्या कहता है आर्टिकल नंबर 90। चलेगा शुरू करते हैं। उपसभापति का पद रिक्त होना, किसका? उपसभापति, क्योंकि सभापति राज्यसभा का उपराष्ट्रपति होता है तो वो अलग मैटर है। पद त्याग और पद से हटाया जाना, अगर रिक्त हो जाती है सीट तब क्या होगा? पद से हटा दिया जाए, मतलब राज्यसभा प्रस्ताव पारित करे, लोकसभा सहमति दे तो उसे हटाया जाएगा जो भी है। और एक यहां पे पद त्याग मतलब अपना रेजिग्नेशन लेटर वगैरह की बातें कुछ होंगी, देखते हैं क्या कहता है। राज्यसभा के उपसभापति के रूप में पद धारण करने वाला सदस्य, जो व्यक्ति राज्यसभा का उपसभापति होगा उसके बारे में, यदि राज्यसभा का सदस्य नहीं है तो अपना पद रिक्त कर देता है। अर्थात मान लीजिएगा किसी व्यक्ति का सिलेक्शन हुआ, मतलब किसी व्यक्ति ने चुनाव जीता, तो राज्यसभा का चुनाव वो छह साल तक का रहेगा, छह साल तक वो सदस्य रहेगा राज्यसभा का। लेकिन इसी दौरान क्या हो जाए कि वो जो उपसभापति बने वो तीन साल के बाद बने, तो अब उसका राज्यसभा में सदन का कार्यकाल उसका तीन साल का बचा, तो अब वो उपसभापति के रूप में केवल तीन साल तक ही कार्य करेगा, उसके बाद नए व्यक्ति का नंबर आ जाएगा। और आपको पता है कि राज्यसभा के उपसभापति का इलेक्शन होता है राज्यसभा के सभी सदस्यों के द्वारा। किसी भी समय सभापति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपना त्याग पत्र दे सकेगा। अपना रेजिग्नेशन लेटर उपसभापति सभापति को देगा और सभापति राष्ट्रपति को देता है, इधर इनको नहीं देगा। क्यों? क्योंकि सभापति हमारे देश का उपराष्ट्रपति होता है और उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को त्यागपत्र देता है। आगे इसमें बताया गया कि राज्यसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा। देखो यहां पे जो बेटा लिखा हुआ है सदस्यों के बहुमत से तात्कालिक, इसका मतलब बेटा होता है, इसको बहुत ही अच्छे शब्दों में कहते हैं प्रभावी बहुमत, इफेक्टिव मेजॉरिटी। अर्थात जो टोटल सीट संख्या है, उपस्थित वाले से मतलब नहीं है, जो उस सदन, जैसे अभी 245 है और किसी एक व्यक्ति का डेथ हो जाए तो 244 बचा, 244 के आधे लोगों का समर्थन होना चाहिए उसे पद से हटाने के लिए, और इसके लिए 14 दिन पहले सूचना उसको देनी पड़ेगी। शुरुआत राज्यसभा से ही होगी, इसके बाद किधर जाएगा, लोकसभा सहमति के लिए। परंतु खंड गा के प्रयोजन के लिए, इसके यूज के लिए कोई संकल्प तब तक प्रभावित नहीं किया जाएगा जब तक संकल्प को प्रस्तावित करने के आशय में से कम से कम 14 दिन पूर्व सूचना ना दी, दी गई हो। हम पहले 14 दिन पहले बताएंगे, इसके बाद आपको क्या कर देंगे, हटा दिया जाएगा। प्रभावी बहुमत राज्यसभा में लगेगी, सिंपल मेजोरिटी लोकसभा में लगेगी, और इसकी नोटिस राष्ट्रपति महोदय के द्वारा जारी कर दी जाएगी। तो आज इस आर्टिकल में यहीं तक, मुझे दीजिएगा आज्ञा, फिर मिलूंगा आपसे कल रात 9 बजे अगला आर्टिकल यानी कि 91 लेकर। इस वीडियो को भी लाइक कर लीजिएगा, पसंद कीजिएगा, बताइएगा कमेंट करके कैसा लगा। Tata bye and take care.